हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग, जय CLC. तो एक बार फिर आपका स्वागत है CLC के टेस्ट सीरीज के एक बहुत बड़े विशाल प्लेटफॉर्म पे, जिस पे पूरे हिंदुस्तान के हर कोने-कोने से बच्चा आज CLC के साथ जुड़ा हुआ है और निश्चित रूप से उसको फायदा होने जा रहा है। तो <clears throat> इसका फायदा आप उठाएं। तो शुरू करते हैं। फिजिक्स का फर्स्ट जो आपका टेस्ट था, MINOR Test Series का, NEET 2022 का पहला टेस्ट सीरीज का पहला टॉपिक और पहला टेस्ट, बहुत ही शानदार पेपर था, आपने इसको देखा होगा। तो आइए शुरू करते हैं पेपर को सॉल्व। तो पहला क्वेश्चन है कि <clears throat> कोई पार्टिकल है, उस पर 5 न्यूटन का एक फोर्स अप्लाई कर रखा है और ये वर्टिकल से दे रखा है अपने को 6 डिग्री का एंगल। तो पूछा कि बल का वर्टिकल कंपोनेंट क्या है। जैसे मान लीजिएगा कि हमारे पास जो फोर्स है ये वर्टिकल लाइन होती है, ये मान लीजिए वर्टिकल लाइन, और ये है हमारे पास हॉरिजॉन्टल लाइन, और वर्टिकल से 6 डिग्री पे, वर्टिकल से 6 डिग्री के एंगल पे, वर्टिकल से 6 डिग्री के एंगल पे आप देखो इस तरह से कोई हमारे पास एक फोर्स है और इस फोर्स की वैल्यू हमारे पास है 5 न्यूटन और ये एंगल हमको दिया जा रहा है 6 डिग्री। तो और पूछा भी हमसे कौन सा वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ फोर्स पूछा है। वर्टिकल मतलब ऊर्ध्वाधर घटक। तो ये होता है आपका, आपको मालूम है कि कोण की तरफ चिपका हुआ घटक जो होता है, कोण की तरफ जो एंगल की साइड में जो एंगल के टुवर्ड्स जो कंपोनेंट होता है वो कोस कंपोनेंट होता है, और यही इसका वर्टिकल कंपोनेंट है। तो वर्टिकल कंपोनेंट हमारे पास कितना, 5 कोस 60, कोस 60 होता है आपका 1/2, और इसका मतलब 5/2, that mean 2.5 newton is the right answer. Okay, next, next question देखो, ये लामी थ्योरम का एक सिंपल क्वेश्चन है जिसमें आप देखो ये कोई एक स्ट्रिंग है, एक स्ट्रिंग यहाँ पे है, ये आपको दे रखा है 6 डिग्री का न्यूटन का फोर्स, ये इसका वेट है, ये सब हमको फाइंड करना है। तो लामी थ्योरम को अपन अप्लाई करें तो उसमें देखो कि यहाँ जो एंगल आपको नजर आ रहा है that is 6 degree, ये है 90 प्लस 30, ये हो गया आपका एंगल कितना 90 प्लस 30 में मीन्स 120, और ये टोटल आप देखो यहाँ से यहाँ तक का है 180, उसमें से 30 अपन करें माइनस, तो ये एंगल आपको दिख रहा है कितना 150 डिग्री। अब लामी थ्योरम को अपन अप्लाई करें <coughs> तो देखो यहाँ जो फोर्स हमारे पास नॉन है ये है 60, और अननोन हमारे पास जो फोर्स है W। अगर मान लो W लिखता हूं पहले, द W upon, आप अननोन को पहले लिखा ताकि उसको अपने को फाइंड करना होता है, तो इसके सामने जो एंगल कितना 120 है, तो W upon sine 120, और साइन 120 का मान कितना होता है आपको मालूम है, साइन 120 होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये हमने लिखा root three by two is equal to, यहां हमारे पास है टेंशन कितना, T O, T O A मान लेते हैं, टी ओ ए, और इसके ठीक सामने एंगल कितना है, ये 90, 60 नहीं 90 डिग्री, तो ये हो गया, अ, साइन 90 का मतलब 1 इज इक्वल टू, अब हमारे पास है नॉन 60, इसके सामने है 150, तो 60 अपॉन साइन 150, और साइन 150 का वैल्यू, साइन 150 आपको मालूम है, साइन 150 है इसके ठीक पास 1/2, तो ये हो गया आपका 1/2। अब इससे हमें सॉल्व करते हुए आंसर है वो निकालना है। तो W अगर हम इसकी हेल्प लें, इसकी और इसकी, तो दोनों की हेल्प से देखो तो इसका 1/2 1/2 से कैंसिल हो गया, यानी W upon this equal to हो गया आपका 60 अपॉन this, 1/2 से 1/2 कैंसिल हो गया, तो W हमारे पास आया 60 रूट थ्री, रूट थ्री से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ गया। और इसकी हेल्प से अपन निकाल सकते हैं टी ओ ए, और इसमें T O A upon equal to this है, 2 चला गया आपका ऊपर, तो 60 इंटू टू कितना हो गया, 120 न्यूटन हो गया। तो आपको पूछा है ओ ए में भार और तनाव, डोरी ओ ए में भार, ये गलत है, W and tension in the string O A, तो पहले हमको भार बताना है, वो है 60 रूट थ्री, और उसके बाद जो टेंशन है ओ ए का वो है कितना, 120 डिग्री। थोड़ी सी यहाँ पे ये एक लाइन का फर्क है, बाकी कोई दिक्कत नहीं, इंग्लिश का आपका बिल्कुल ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका है थर्ड। बढ़े आगे, नेक्स्ट देखो अगला प्रश्न, इसमें हमसे पूछा है कि P plus this equal to this, तो एक की हमें डायमेंशन निकालनी है। तो आपने पढ़ा किसी फॉर्मूले में जो दो आपके, अ, लेफ्ट साइड और राइट साइड होती है, वो वी में समांगता के नियम से, जो law of homogeneity of dimension है उसके अकॉर्डिंग हम जानते हैं एक फॉर्मूले के दोनों पक्ष हमेशा सेम डायमेंशन के होते हैं, और एक पक्ष में अनेक जो स्टेप होते हैं, अनेक टर्म्स होती हैं जो कि प्लस या माइनस के साथ होती हैं, वो भी हमेशा क्या सेम डायमेंशन की होती है। अब देखो ए कहाँ छुपा बैठा है, ए तो यहाँ है, तो ऐसे में जहां पर प्लस होता है इसका मतलब ये P और ये आपका A upon we square हमने ऐड कर रखा है, तो ये सेम डायमेंशन के हैं तभी ऐड कर रखा है। तो देखो यहां से इसको अपन निकाल लें तो P is equal to हमारे पास आ गया A upon we square, और इससे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास A हुआ PV square. इसको मैं कर दूं यहाँ पे PV into V, PV into V। PV है क्या, टाइप ऑफ एनर्जी है, क्योंकि हम जानते हैं थर्मोडायनेमिक्स में अपन पढ़ते हैं W जो होता है ना वो होता है P delta V, P pressure है, V आपका वॉल्यूम, तो PV यहाँ एक तरह से एनर्जी को रिप्रेजेंट करेगा। ये ऊर्जा है, ये एनर्जी है, ये वॉल्यूम है, और एनर्जी की डायमेंशन हम लोग जानते हैं कितनी होती है, M one L two T की पावर माइनस का टू, और वॉल्यूम हो गया एल की पावर थ्री, और इसको अपन सॉल्व करेंगे तो एम वन एल की पावर फाइव और टी की पावर माइनस का टू, और ये इसका राइट आंसर हो गया फोर्थ, एम वन एल की पावर फाइव टी की पावर माइनस का टू। तो आइए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें हमें दे रखा है ये चार राशियां हैं ए बी सी और डी, इन पे डिपेंड कर रहा है कौन, पी डिपेंड कर रहा है। आपसे पूछा है कि इसमें परसेंटेज एरर कितनी है, तो ऐसे प्रश्नों में ये आपको मैक्सिमम परसेंटेज एरर फाइंड करना होता है। तो इसको अपन सॉल्व करेंगे तो डेल्टा पी जो कि परसेंटेज में है और वो भी अपन निकाल रहे हैं मैक्सिमम, तो वह है टू टाइम्स ऑफ ए, तो ए का हमारे पास कितना है वन प्लस ये है इसकी पावर वन, तो one times of of the percentage error of B, three times, three times नहीं कितना है इसकी पावर टू है, टू टू, तो टू इंटू कितना कर दो आप थ्री, और प्लस इसकी पावर कितनी है डी की पावर वन, तो इसका हो गया फोर, येलो सा फोर। तो अब इसको सॉल्व करने पे two plus two plus six plus four, six plus four हो गया ten plus two twelve plus two यानी फोर्टीन परसेंटेज ये इसका हो जाएगा एरर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे पूछा है कि ये दो वेक्टर हमारे पास है, दोनों आपस में कैसे 90 पे हैं, तो 90 पे हैं तो ए का मान कितना है ये हमको बताना है। 90 पे है तो ए का मान हमसे पूछा है ये, तो 90 पे होने पे इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो होना चाहिए। तो अगर मैं फाइव आई के और प्लस सेवन जे के माइनस का थ्री के के और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे two I cap plus two J cap minus का ए केप, इन दोनों से हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे डॉट प्रोडक्ट के तहत। तो दोनों को अपन मल्टीप्लाई करें तो फाइव इंटू टू कितना हुआ टेन, और प्लस कितना सेवन इंटू कितना फोर्टीन, फोर्टीन और माइनस माइनस का प्लस का हो गया आपका थ्री ए, प्लस का थ्री ए। अब डॉट प्रोडक्ट जीरो होना चाहिए, तो अब देखिए आपका ये हो गया फोर्टीन प्लस टेन हो गया आपका ट्वेंटी फोर, तो इसको अपन इस तरफ लेके आए तो three A is equal to आपका है माइनस का ट्वेंटी फोर, और ए को कितना करेंगे माइनस का twenty four upon three minus का एट, माइनस एट, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो, अगले में है कि इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, तो यहाँ कितना पॉइंट है, डेसिमल पॉइंट है। डेसिमल पॉइंट होने पे आपको मालूम है डेसिमल पॉइंट के बाद जो नॉन जीरो होते हैं उसके बाद की जीरो है उनको भी हम क्या करते हैं सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट करते हैं। तो वन टू थ्री फोर फाइव, तो इसमें आपके सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएंगे फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये आप क्लास में पढ़ते ही हैं, sine square alpha cos square sine square sine square के रूप में है तो कितना होता है, ये टू होता है, कितना टू, और अपन जानते हैं कोस के टर्म्स में निकालते हैं तो cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, ये होता है आपका वन, और साइन के रूप में होता है आपका कितना टू। बेसिक क्वेश्चन है, अपनी थ्योरी में आता है भाई।
अच्छा, इसमें आपसे पूछा है कि इनकी एक ही दिक कोसाइन, डायरेक्शन कोसाइंस कितनी होती है। तो डायरेक्शन कोसाइंस अपन निकालते कैसे हैं, इस पे थोड़ी सी अपन चर्चा कर लें। तो डायरेक्शन कोसाइंस एक्चुअली होती हैं कोस अल्फा, कोस बीटा और कोस गामा। अब कोस अल्फा कितना होता है ये हम जानते हैं, ए एक्स अपॉन कौन सा ए, ये होता है आपका ए वाई बाई ए और ये है ए जेड अपॉन ए। ए यहाँ पे है पूरे वेक्टर का मैग्नीट्यूड। तो इसका अपन निकालते हैं मैग्नीट्यूड, वो कितना देखो, दो का स्क्वायर चार प्लस हुआ सिक्सटीन प्लस हुआ ट्वेंटी फाइव, इनको ऐड कर दें तो सिक्सटी प्लस फोर कितना ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव कितना फोर्टी फाइव, रूट फोर्टी फाइव। तो सभी में रूट फाइव है, कोई इश्यू नहीं है। परंतु अपन निकालते हैं कोस अल्फा कितना होगा, two upon this, two upon this, और cos beta four upon this, है ना, ये तो हो गया two upon root forty five, ये हो गया आपका कितना four upon root forty five, और ये है कितना माइनस का five upon root forty five. ये इसके आपकी राइट आंसर है। तो ये कहाँ आ रहे हैं देखो, फर्स्ट में ये आपके सही हो जाएंगे। ओके, तो ये एक तरह से यहाँ अल्फा बीटा गामा क्या है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के साथ बने कोण है, जो अपन आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। देखो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, अगले में हमसे पूछा है कि एक एथलीट है जो सर्कुलर पाथ पे कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है। आपसे पूछा है कि एवरेज इसकी वेलोसिटी क्या होगी जब ये पार्टिकल या जो एथलीट है वो हाफ सर्कल को पूरा करता है। तो हाफ सर्कल को पूरा करता है, इसका मतलब है कि मान लो एथलीट यहां से इस बिंदु से होते हुए यहां आ गया और मैं इसकी रेडियस को मान लेता हूं कितनी स्मॉल are, इसकी अपने पाथ के अलोंग स्पीड कांस्टेंट है। तो जब ये मान लीजिए हाफ सर्कल को पूरा करके ए से बी आया तो ए से बी इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, डिस्प्लेसमेंट कितना है इसका टू are, जबकि इसकी डिस्टेंस कितनी है, डिस्टेंस वो है कितनी पाई आर. अब हमको सबसे पहले यहां निकालना होता है कि time taken by athlete T, वो टी चूंकि आपको मालूम है टाइम जो है वो लेंथ ऑफ पाथ या पाथ की जो नेचर उस पर डिपेंड करता है, इसलिए टाइम टेकन ऐसे प्रश्नों में हमेशा हमको डिस्टेंस अपॉन टाइम से फाइंड करना चाहिए। तो टी हमारे पास है, उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो टी हम कैसे करें, तो इसमें डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस कितनी है pi r, pi r upon speed कितना वी, इतना टाइम इसको लगने वाला है। अब हमको पूछा क्या जा रहा है, एवरेज वेलोसिटी। तो एवरेज वेलोसिटी का मतलब औसत वेग, वो होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट हमारे पास कितना है, तो टू are. तो इस क्वेश्चन को अपन सॉल्व करेंगे तो जो वी इसका वी एवरेज, एवरेज वेलोसिटी बोल रहा हूं बार बार, वो होता है आपका डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। डिस्प्लेसमेंट हमारे पास कितना है टू are, और टाइम हमको कितना लगा pi r upon v, r से आर आपका हो गया कैंसिल, तो पाई नीचे रह जाएगा, वी चला गया ऊपर, तो टू we upon pi ये इसका हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखो, अगला प्रश्न देखिएगा, अगले में आपसे पूछा है कि टू सेकंड पे आपको पूछा है इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी पूछी है टू सेकंड पे। तो आप देखो जीरो से लेकर के टू टू पॉइंट फाइव तक ग्राफ कैसा स्ट्रेट लाइन है और इसलिए इसका स्लोप कांस्टेंट है, इसलिए दो सेकंड पे या टू सेकंड पे इस पे निकालते हैं, एक्स टी ग्राफ से स्पीड निकालते हैं या वेलोसिटी निकालते हैं, वो इसका स्लोप ही होता है। अब स्लोप निकालना हो तो देखो इसमें यहां से यहां तक कांस्टेंट ही है, तो आप पूरे इस पार्ट के लिए निकाल लो। इसमें ये हो गया आपका 50 परपेंडिकुलर, इसका बेस 2.5, तो इसका स्लोप है वही इसकी वेलोसिटी को शो करेगा। स्लोप आपका टेन थीटा, टेन हुआ क्या परपेंडिकुलर बाई बेस, तो 20 आपका 50 अपॉन कितना 2.5। अगर इसको अपन चार से गुणा चार से भाग दे दें तो 2.5 पॉइंट इंटू फोर होता है 10, कितना हुआ 10, तो ऊपर हमारे पास हो गया 200 अपॉन 10, 10 से आपका ये कट गया, तो ये आंसर है 20 मीटर पर सेकेंड, जो फोर्थ आंसर में आपको नजर आ रहा है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, अगला क्वेश्चन है बहुत ही शानदार। इसमें हमको दे रखा है ग्राफ किसमें, वेलोसिटी में और पोजीशन में, और हमसे पूछा है कि इससे आप जो एक्सेलरेशन है उसका किस प्रकार से एक्स के साथ वेरिएशन हो रहा है, बदलाव हो रहा है। एक होता है चेंज, चेंज नहीं है, ये वेरिएशन है, यहाँ वेरिएशन है, वेरिएशन ऑफ एक्सेलरेशन यानी विस्थापन के सापेक्ष त्वरण में बदलाव, त्वरण में बदलाव जो है उस बदलाव को कौन दर्शाता है, ये हमें ध्यान रखना है, वेरिएशन है। तो सबसे पहले हमें इससे बनानी पड़ेगी इक्वेशन। तो यहाँ ग्राफ कैसा स्ट्रेट लाइन है, इसका स्लोप आपको दिख रहा है ग्राफ किसमें, v और x में, तो v इक्वल टू हमारे पास होता है स्लोप ये mx प्लस सी, जो होता है ना ग्राफ के स्ट्रेट लाइन होने पे अपन कहते हैं y equal to m x plus c करते हैं। तो y तो हो गया अपने पास v, m इसका स्लोप है, स्लोप ये इसका है नेगेटिव, तो इसको ऐसे करो, देखो ग्राफ आपको दे रखा हो तो एक काम सीखो, ग्राफ में मान लो ग्राफ एक तो ये है, यहाँ एंगल दे रखा है आपको थीटा, तो इससे स्लोप निकाल तो स्लोप आपका होता है हमेशा टेन थीटा, उसमें थीटा जो है ना वो पॉजिटिव एक्स है ना, इसके साथ बना कोण होता है। अगर किसी क्वेश्चन में, अगर किसी क्वेश्चन में हम लोगों को ये कोण दे दिया जाए, इसको मैं फाइव मान लूं, तो इस कोण के रूप में आप स्लोप निकालते हो तो वो स्लोप आपका होता है m बराबर माइनस का टेन फाइव। तो जो कोण हमको आसानी से मिल जाता है वो प्लस एक्स के साथ है, स्लोप आपका टेन थीटा के रूप में है, प्लस के रूप में, और अगर वो नेगेटिव एक्स के साथ मिला हुआ है कोण आपको तो वो आपका है माइनस का टेन फाइव के रूप में। तो एंगल कौन सा है, जैसे यहाँ एंगल हमको फाइव वाला मिल रहा है देखो, और इससे इसका स्लोप निकालें, स्लोप है इसका परपेंडिकुलर बाई बेस, ये है we not, ये कितना आपका एक्स नॉट है, तो इससे स्लोप आप निकाल तो नेगेटिव तो आ गया, माइनस तो टेन फाइव है ही, तो माइनस और टेन कितना हुआ V naught by X naught, ये हो गया आपका V naught by X naught plus C, C कितना है we not है, ये we not आ गया, ये वी आ गया। तो कुल मिलाकर के हमारे पास इक्वेशन जो आई ना वो आपको नजर आ रही है, वो है हमारे पास v is equal to minus का v naught by X naught into into x, ये एक्स हमने यहाँ लिखा नहीं है, ये एक्स आएगा, एक्स ही पड़ा, और प्लस we not, ये हमारे पास इसकी प्यारी सी इक्वेशन आ गई। अब हमको इसमें निकालना एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन अपन निकालते हैं, ए होता क्या है, v into d v by d x. तो v हमारे पास ऑलरेडी है, ये तो हमारे पास है माइनस का v naught upon x naught into x plus v naught, और इसी का हमें करना है एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन, जिसमें इस पहले पार्ट का ही आएगा माइनस का we not upon x और we not का हो गया जीरो। अब इसको अपन मल्टीप्लाई करेंगे इससे और इससे, तो देखो माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो प्लस तो उसका हो गया स्लोप, और we not हो गया आपका कैसा, इससे माइनस से गुणा करने पर माइनस आ जाएगा। तो कुल मिलाकर के आप थोड़ा गौर करो, अगर इसको अपन यहां से थोड़ा स्पेस खाली कर लें तो देखो ए की जो वैल्यू हमको मिलने जा रही है, ए की वैल्यू हमको जो मिलने जा रही है वो है कितना, देखो इससे गुणा करने के बाद में we not का square x naught square into x minus into plus हो गया माइनस का we not का स्क्वायर अपॉन ये एक्स not है बेटा, we not का स्क्वायर अपॉन एक्स not. तो अब इसका स्लोप तो प्लस का है और सी कैसा माइनस का, तो सी माइनस का, ये सी माइनस का स्लोप प्लस का, ये ग्राफ आपका हो जाएगा। एक अच्छा प्रश्न है, पहले इक्वेशन बनानी पड़ेगी उसके बाद हम इसको सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट देखो, इसमें आपसे पूछा है कि वेग वी टी, वेलोसिटी हमारे पास v है, टाइम है, उसका दे रखा dependence v is equal to root t by two, और पूछा है कि t equal to one से फोर सेकंड के बीच में इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है। तो वी टी आप दे रखा है, वी टी रिलेशन दे रखा है, इससे आपको निकालना डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट एक्चुअली है क्या इसका, इंटीग्रेशन ऑफ डी एस ये होता है, और इसको अपन लिखते हैं क्या, वी डी टी। और हमारे पास v कितना है, v है वन बाई टू, तो कांस्टेंट इसको बाहर ले लिया मैंने, और ये हो गया t की power one by two into d t, और ये डिस्प्लेसमेंट है, इसको ही मैं डेल्टा एस कह रहा हूं। तो ये t हमारे पास है वन से फोर, वन से फोर। अब देखो t की पावर वन बाई टी का, वन बाई टू का जो आप करते हैं इंटीग्रेशन, तो one by two plus one upon one by two plus one, तो इसको ऐसे लिखा जाएगा ना वन बाई टू, और t की power one by two plus one यानी three by two upon one by two plus this, तो थ्री बाई टू, और इसकी लिमिट हमारे पास है वन से लेकर के फोर। अब आप देखो यहाँ टू से टू कैंसिल हो गया, थ्री आपका रहा नीचे, तो इससे सॉल्व करने पे अपने पास आया वन बाई थ्री। फिर है टी की पावर थ्री बाई टू, इसकी वैल्यू हम लोग पटे लिमिट के साथ रखें तो फोर की power three by two minus कितना, फोर की पावर वन की पावर, फोर की पावर तो हो गई, फोर की पावर तो हो गई। अब इसमें देखो वन की power three by two, one की power three by two, one की पावर थ्री बाई टू आ गया। अब देखो यहाँ एक बात ध्यान रखो हमेशा कि x की पावर थ्री बाई टू कहीं लिखा हो वो होता है x root x, तो दो की पावर थ्री बाई टू का मतलब हो गया दो रूट दो। ऐसे तीन की पावर तीन बटा दो है तो कितना तीन रूट तीन, ये हमेशा काम आता रहता है। तो यहाँ एक्चुअली क्या बन गया four root four, four root four मतलब एट हो गया, वन रूट वन क्या हो गया वन, तो एट माइनस वन कितना हो गया सेवन, तो सेवन अपॉन थ्री ये इसका राइट आंसर आ जाएगा। अच्छे क्वेश्चन है, बहुत शानदार एक NEET ओरिएंटेड पेपर था जिसको आप घर पे एक बार पुनः सोल्व करेंगे, पेपर देने के बाद में पुनः उसको आप सोल्व करा करो। नेक्स्ट देखो, ए हमारे पास इतना है, बी इतना है, तो आपसे पूछा है कि ए का बी की तरफ घटक, इसको ए मान लो इसको बी मान लो, तो ए का बी की तरफ घटक होता है ए कॉस थीटा, और ये एक्चुअली होता है A dot B upon B, तो ए डॉट बी इसका डॉट गुणा करेंगे, three into one three plus four into one four, सात आ गया, सात इसी में ही है, ये इसका आंसर आ जाएगा। और वैसे बी का मोड कितना होता है, बी का मोड तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर का रूट, तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर तो दो आ गया, तो ये सात बटा रूट दो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट हमसे बोला है कि एस इक्वल टू हमारे पास ये है और बी का हमको मात्रक पूछा है, तो इक्वेशन देखो पहले हमारे पास S is equal to A से इसको मैं मल्टीप्लाई कर दूं, ए ये हो गया आपका, उसके बाद देखो ए हो गया ये मल्टीप्लाई इंटू ए, ई की पावर माइनस का बी एक्स टी। अब जानते हैं ई की पावर जो होती है डायमेंशन लेस होती है, इसका मतलब हो गया बी एक्स टी बराबर वन, तो बी इक्वल टू हो गया one upon X T, X यहाँ पे है पोजीशन एल वन, टी है टी वन, तो L one T minus one, तो इसका यानी मीटर मीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, तो नेक्स्ट हमसे पूछा है कि एक वस्तु पर हमारे पास ये बल लग रहे हैं और इन बलों का जो एक हमारे पास ग्रुप है उसमें से किसका जो रिजल्टेंट है वो जीरो नहीं होगा। तो ऐसे में क्या करा करो, जो जितने बल हैं आप उनमें से सबसे बड़े बल को छांट लिया करो अलग से, और शेष जो बचे हैं उनसे काम करा करो। तो यहाँ सब बराबर हैं तो एक को तो छांट दो आप अलग से, शेष बचे हुए हैं उनका लो डिफरेंस कितना जीरो और जोड़ कितना बीस, जोड़ कितना बीस। तो जो एफ आपको यहाँ नेट मिलने वाला है वो इस तरह से बनेगा।
कम से कम जीरो है, मैक्सिमम कितना बीस, तो यहाँ देखो दस उसकी रेंज में है, तो जो बचा हुआ फोर्स जो सबसे बड़ा था उसको अपन आप यहाँ चेक करेंगे क्या वो इनके बीच में लाई करता है, क्या लाई कर रहा है तो नेट आपका जीरो हो जाएगा, अदर नहीं होता है तो नहीं होगा। जैसे इस क्वेश्चन में आप देखो यहाँ दस बीस और चालीस है, चालीस को आपने कर लिया सेपरेट, बच्चे भाई ये वाले हैं, तो यहाँ बीस माइनस का दस और ये आपका एफ नेट और ये भी आपका बीस प्लस दस, ये बन गया ऐसे, और ये इसका ऑर्डर हो गया। तो कम से कम कितना है दस और मैक्सिमम जो आपका है कितना तीस, तो तीस से छोटा हो सकता है पर तीस से बड़ा नहीं है और दस से छोटा नहीं है, तो बचा हुआ कितना जो था ना मैक्सिमम वाला चालीस था, वो पॉसिबल नहीं है, इसलिए इसका आंसर आपका फोर था वो राइट हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखें, ये सिंपल एक एरर का प्रश्न है। आर आपको दे रखा है we upon आई और डिवाइड के फॉर्म में है, डिवाइड में हम निकालते रिलेटिव एरर, तो आपसे पूछा इसमें आर में परसेंटेज एरर। सबसे पहले आप क्या करें कि जो आर है इसकी वैल्यू निकाल लें, तो आर हमारे पास कितना आएगा, ये है V upon I, hundred upon ten, hundred upon ten, इसका मतलब हो गया टेन ओम। पर इसके अपन निकालते हैं रिलेटिव एरर, तो delta R upon R is equal to ये आपका है डेल्टा वी अपॉन we, तो फाइव अपॉन हंड्रेड प्लस ये आपका है point two upon ten, point two upon ten. इसको बदलना हो परसेंटेज में तो इसको हम कर दें हंड्रेड से मल्टीप्लाई। अब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो इससे मल्टीप्लाई किया तो ये हंड्रेड कैंसिल हो गया तो फाइव आ गया। फिर इसको मल्टीप्लाई किया तो ten, hundred upon ten, ten into point दो कितना हुआ दो, तो ये सेवन परसेंट का इसमें हो जाएगा परसेंटेज एरर। ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपको दे रखा है रिलेशन, यहाँ सब दे रखे हैं। आपसे पूछा क्या है कि ए इंटू बी की डायमेंशन कितनी, ए इंटू बी पूछा है। तो सबसे पहले देखो जहां भी प्लस माइनस आपको दिख रहा है ये वाला, ये सेम डायमेंशन के हैं, तो जहां भी ऐसे आते हैं ना वहां जहां माइनस होता है वहां बराबर कर देगा उसे, और डायमेंशनली इक्वल है ये, तो बी इक्वल टू हो गया आपके पास एक्स स्क्वायर। उसके बाद इसी फॉर्मूले में अगर मैं लिखूं E is equal to X square upon A T, और इससे सॉल्व करने पे हमारे पास ए जो है, ए, ए को अपन यहाँ इस तरफ करें ट्रांसफर, तो ए हमको मिल जाएगा X square upon E into T. अब बी हमारे पास ये है, एक्स हमारे पास है, इसको अपन करते हैं मल्टीप्लाई ए इंटू बी, तो देखिएगा ये है एक्स स्क्वायर इंटू, ये हो गया आपका X square upon E into T. अब इसको डायमेंशनली अपन करें सॉल्व, एक्स की पावर दो और दो कितना हुआ चार, एल की पावर फोर अपॉन एनर्जी हो गया आपका एम वन एल टू और टी की पावर माइनस का टू इंटू टी वन।
अब इसको अपन करते हैं सॉल्व। तो m तो हो गया माइनस वन, तो माइनस वन तो सिर्फ एक में ही है और यही इसका आंसर हो जाएगा। टू टू, ये फोर से टू कैंसिल तो हो गया, एल की पावर टू बिल्कुल ठीक है, टी की पावर यहाँ वन है, ये माइनस का टू है, माइनस का वन रहेगा, ऊपर जाएगा तो प्लस का वन हो जाएगा, तो सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, अगला है कि एक्स अक्ष के अलोंग कोई पार्टिकल मूव कर रहा है और एक्स दे रखा है अपने को टू माइनस का five t plus six t square, x is equal to है टू माइनस का फाइव टी और प्लस सिक्स टी स्क्वायर, ये हमको दे रखा है। तो अब इसमें हमसे पूछा कि आरंभिक इसका वेग कितना है, इनिशियल इसकी वेलोसिटी कितनी है, तो आप इसका निकाल लो v, v कितना होता है, टू का हो गया d x by d t होता है ना, तो इससे अपन d x by d t करेंगे तो ये तो जीरो हो गया, माइनस का फाइव और प्लस कितना छः, ये हो गया twelve into t, twelve t. और आपको निकालना है इनिशियल, तो टी को पुट करें जीरो, टी को जैसे ही पुट करेंगे जीरो ये कैंसिल हो गया, तो हमारे पास v at the time t equal to zero is minus five metre per second, minus five metre per second, this is the right answer. Okay, next question देखो। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास कि ग्राफ दे रखा है हमें वेलोसिटी और एक्स टी ग्राफ दे रखा है और आपसे पूछा क्या है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ पूछा है। तो ग्राफ में आप देखो यहां तक, इसको मैं अगर यहीं से बताऊं तो यहां से यहां इसमें तो वेलोसिटी कैसी है, कांस्टेंट है और प्लस की है। यहां से यहां v कैसी है, प्लस और कांस्टेंट। यहां v कितना आपका जीरो, यहां v आपको मालूम है एक्स टी ग्राफ का स्लोप वेलोसिटी होता है, यहां स्लोप प्लस का, यहां जीरो, यहां स्लोप कैसा आपका माइनस का है, तो यहां v कैसा नेगेटिव है पर कांस्टेंट है। तो ग्राफ इसका जो बनेगा वो ग्राफ देखो ऐसे बनेगा कि यहां तो कांस्टेंट है, मान लो ये इसका है जीरो, तो पहले कांस्टेंट फिर जीरो फिर नेगेटिव, तो ये इसका ग्राफ बनेगा। और ऐसा कहां दिख रहा है देखो, सिर्फ और सिर्फ आपका सेकंड ऑप्शन आया। ओके, अगला क्वेश्चन देखो, ये बहुत प्यारा प्रश्न है। तो यहाँ हमारे को दे रखा है कि एक कोई न्यू सिस्टम ऑफ यूनिट्स है, उसमें मास कह रखा है अल्फा केजी, लेंथ कह रखी है हमको बीटा मीटर और टाइम दे रखा है गामा सेकंड। तो इस न्यू सिस्टम में फाइव जूल जो है उसका वैल्यू कितना है, फाइव जूल का हमको वैल्यू फाइंड करना है। तो क्या करें इसमें, सबसे पहले एक काम करो आप इसमें कि हमें मालूम है कि जो न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट इसका प्रोडक्ट है उसको हम कहते हैं कि ये कांस्टेंट होता है, क्योंकि ये किसी क्वांटिटी के, किसी भी भौतिक राशि के, किसी फिजिकल क्वांटिटी के मैग्नीट्यूड को दर्शाती है। और हम जानते हैं राशि का जो मैग्नीट्यूड होता है वो हमेशा होता है कांस्टेंट। अब उसको अपन चेक करेंगे तो देखो ये कांस्टेंट होता है। तो अब इसमें सबसे पहले क्या करो आप कि इसका आप निकालो यूनिट, और इसका अपन यूनिट निकालेंगे तो देखो जूल, आप इसको जूल करें तो इनिशियल जूल वैसे होता है क्या है, तो जूल को हम चेक करें तो याद करो ये होता है KG metre square into second की पावर माइनस टू। जो इसकी डायमेंशन है उससे मैंने बना लिया इसका यूनिट और इसको ऐसे बदल लिया। अब ये इसकी है ओल्ड सिस्टम में यूनिट जिसको अपन फॉलो करते हैं एसआई सिस्टम में। अब ये कर रहा है न्यू सिस्टम ऑफ जो आपका यूनिट्स है उसको मैं कर रहा हूँ जे डैश, और इसको लिख दे अपन केजी डैश मीटर डैश का स्क्वायर और सेकंड इनवर्स जो डैश है इसकी पावर माइनस का टू कर दूं, और या इसको ऐसे करूं देखो अपॉन सेकंड डैश का स्क्वायर। अब हमको बोला है केजी डैश कितना हो गया, अल्फा केजी, तो ये कर दो अल्फा केजी, ये हो गया आपका बीटा मीटर का स्क्वायर, तो बीटा स्क्वायर मीटर स्क्वायर हो गया, अपॉन कितना है गामा स्क्वायर और सेकंड का स्क्वायर। तो एक्चुअली आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो यूनिट आएगा वो कितना हुआ, यूनिट जो है ना ये अल्फा बीटा स्क्वायर और गामा की पावर माइनस का दो, इतना हो गया कितना KG metre square by second square से। तो जो आपका इनिशियल यूनिट था उसकी कंपेरेबल आप चेक करो तो यूनिट आपका कितना अल्फा इंटू बीटा स्क्वायर और गामा की पावर माइनस टू गुना हो गया। अब यहां एक बात समझो कि हम कहते हैं N propose to one upon U होता है। अब ये दोनों का प्रोडक्ट कैसा कांस्टेंट है, हमने यहां पे निकाल लिया यूनिट, यूनिट आपका जितना, अब मान लो यूनिट अगर डबल हो गया तो एन क्या होगा हाफ, यदि यूनिट आपका हो गया हाफ तो एन कितना हुआ डबल। तो यहां जितना इसको अपन ने मल्टीप्लाई किया उतना ही न्यूमेरिकल वैल्यू क्या हो गया इनवर्स में हो जाएगा। तो पहले आप नया निकाल लिया करो यूनिट, उसके बाद यूनिट कितना टाइम्स हो गया पहले वाले के, उससे आप उसको इनवर्स कर दो। इसका मतलब जब मुझे एन निकालना है तो यूनिट को मैं यहां पुट करूंगा, जस्ट जैसे N dash upon N equal to मैं करता हूं U dash upon U by U dash, U by U dash, इसको पुट करके आप सोल्व करेंगे। या सिंपल मान लो यहां आता है कि डबल, तो यूनिट कितना हो जाएगा, यूनिट मान लो डबल हो गया तो न्यूमेरिकल हाफ हो जाएगी, यूनिट मान लो हाफ हो गई तो न्यूमेरिकल वैल्यू हो गया आपकी डबल हो जाएगी। ठीक उस तरह से है। तो इसका ये वैल्यू है ना, इसको जस्ट इन्वर्स कर दो, यानी अल्फा की पावर माइनस का वन, बीटा की पावर माइनस का दो और गामा की पावर प्लस का दो हो जाएगा। ऐसे हमको सॉल्व करना चाहिए। अब इसकी वैल्यू पूछिए ना तो फाइव जूल, तो हमको फाइव जूल के तुल्य करना है, तो फाइव जूल ये पुराना था और नए में ये जूल के स्थान पे आप क्या लिख दोगे, अल्फा की पावर माइनस वन, बीटा की पावर माइनस का दो और गामा की पावर प्लस का दो, ये इतना गुना इसका न्यूमेरिकल वैल्यू हो जाएगा। बेहतरीन क्वेश्चन है, कर लेंगे आप।
नेक्स्ट यहाँ देखो आपसे पूछा है क्या इसके जी के मापन में, तो इसको सॉल्व करके अपन निकालेंगे delta G upon G is equal to, ये आता है delta L upon L plus two into delta delta T by T, और इसको हम करते हैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई। अब डेल्टा एल क्या लेंथ का मापन का है रेजोल्यूशन या लिस्ट काउंट, वो कितना है वन मिलीमीटर। यहाँ ये यूनिट का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, ये है वन मिलीमीटर अपॉन लेंथ जो है जो मापी हमने वो टेन सेंटीमीटर है, टेन का मतलब बदलना उसको मिलीमीटर में है, तो हंड्रेड सेंटीमीटर हो गया, हंड्रेड मिलीमीटर सॉरी, और प्लस टू इंटू, अब इसमें ये देखना है कि टाइम पीरियड दे रखा है कि दे रखा नहीं है, नहीं दे रखा है, तो इसलिए ये जो डेल्टा टी हमारे पास है वो तो होता है delta T by small N, और ये होता है आपका टी बाई स्मॉल एन, और इसको हम करेंगे हंड्रेड से multiply, small N small N आपस में हो गया कैंसिल। इसमें क्या दे रखा है कि एन ओसिलेशन में टाइम कितना है टी, तो एक का टाइम उसको अपन कहते हैं टी, हो गया टी बाई स्मॉल एन। इस तरह से एन ओसिलेशन का लिस्ट काउंट था हमारे पास डेल्टा टी, और वन का कितना हो गया delta T by small N, इसलिए मैं यहाँ ये हो गया आपका कैपिटल डेल्टा टी, तो delta T delta T upon small N है, ये टी बाई एन, इनको पुट करेंगे, ये हमारे पास वैल्यू हो जाएगी। उसके बाद यहाँ इसको ढंग से आप सोल्व करते हो, ये मिलीमीटर में है, मिलीमीटर में ये हो गया हंड्रेड टू इंटू this. अब यहाँ वैल्यू क्या करनी है, लिस्ट काउंट कितनी है टाइम वाले की वन सेकेंड, और ये टाइम कितना था टोटल हमारे पास फिफ्टी सेकेंड, तो वैल्यू तो क्या पुट करोगे, ये तो one upon hundred into hundred, ये वन आ गया, प्लस सेकंड हमारे पास टू इंटू डेल्टा टी हमारे पास है वन अपॉन उसका समय कितना है फिफ्टी, इसको दो से गुणा दो से भाग दूं, ये हो गया हंड्रेड, हंड्रेड से उसको अपन मल्टीप्लाई करेंगे आगे तो कट गया तो हो गया दो दो चार, तो वन प्लस फोर परसेंट यानी फाइव परसेंट इसका आपका एरर आ जाएगा। प्यारा क्वेश्चन है, ओके। नेक्स्ट, आप उधर रखा है कण की पोजीशन और पूछा है कि दो से तीन सेकंड के टाइम डिफरेंस में इसका एवरेज वेलोसिटी कितना है। तो एवरेज वेलोसिटी एक्चुअली होता है V average is equal to X two minus का X one upon T two minus का टी वन। तो टी वन पे एक्स वन, टी टू पे एक्स टू, अपने पास एक्स ऑलरेडी है three T square plus one, तो यहाँ टी वन, टी को वन अपन टी वन कितना है टू सेकेंड, तो ये आपका बन गया टी वन तो है टू सेकेंड, टी टू कितना आपके पास थ्री सेकेंड, टू पे निकाल लो एक्स वन, तो टू पे एक्स वन निकालें तो टू लिखो यहाँ पर, टू का स्क्वायर कितना फोर, फोर इंटू थ्री कितना हुआ ट्वेल्व, प्लस वन कितना थर्टीन, ये थर्टीन आ गया। इस तरह से फिर हम लग देंगे इसको कितना थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना नाइन, ट्वेंटी सेवन प्लस वन कितना ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट माइनस का थर्टीन अपॉन कितना वन आ गया। इसको ओपन करें माइनस तो फाइव, एट माइनस थ्री कितना five, fifteen upon one, fifteen metre per second इसका आंसर आपका आ जाएगा। बढ़े आगे, नेक्स्ट देखो, यहां पूछा है कि ये दे रखा है एक्स हमारे पास, एक्स कितना है नाइन का टी स्क्वायर माइनस का कितना टी क्यूब। तो पूछा है कि कण की पोजीशन ज्ञात करो जब इसकी चाल कैसी हो, अधिकतम, इसकी स्पीड मैक्सिमम हो। तो एक्स से अपन निकालते हैं d x by d t यानी वेलोसिटी, वो है कितना नाइन इंटू टू, तो एटीन टी माइनस का थ्री टी स्क्वायर, ये हो गया आपके पास v। ठीक है, पर पूछा है कि मैक्सिमम स्पीड कहाँ होगी, तो पहले v maximum के लिए क्या आना चाहिए, v maximum के लिए dv by d t should be zero. तो पहले इसको अपन फाइंड करें तो एटीन माइनस का कितना हुआ सिक्सटी, और ये होना चाहिए जीरो। अब इसको जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास t कितना हुआ, t हो गया sixty equal to eighteen, eighteen upon six, तो थ्री सेकंड आ गया। तो थ्री सेकंड वो समय है जहां v कैसा मैक्सिमम। अब आपसे पूछा कि इस समय पर पोजीशन क्या है, तो आप x की वैल्यू यहां निकाल लो। तो x कितना हुआ थ्री, ये है आपका नाइन और t हमारे पास थ्री सेकंड होगा ना, तो थ्री का अपन कर देंगे स्क्वायर माइनस ये थ्री की पावर कितना थ्री, तो थ्री का स्क्वायर कितना नाइन, और ये हो गया नाइन इंटू नाइन कितना एट्टी नाइन, एट्टी वन माइनस का थ्री इंटू थ्री ट्वेंटी सेवन, और इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा कितना एट्टी फोर मीटर के आसपास इसका आंसर है वो आ जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट। तो अगला क्वेश्चन देखो क्या है कि दो हमारे पास वेक्टर ए और बी हैं। आप कह रहे हैं कि बी को अगर रिवर्स कर दें तो उसका रिजल्टेंट कितना क्यू हो गया, तो पी और क्यू का स्क्वायर है उनका सम कितना आएगा। तो देखो ये मान लो फर्स्ट वेक्टर हमारे पास है पी, ये हमारे पास है क्यू, तो इन दोनों का मैग्नीट्यूड तो ये हो गया आपका पी, और पी का स्क्वायर वैसे होता है क्या है, होता है ना आपका ए स्क्वायर, ए और बी दो वेक्टर हैं तो A square plus B square plus कितना two A B cos theta. अब कह रहा है कि अगर क्यू को अपन रिवर्स कर दें, रिवर्स करने पर उसका डिफरेंस हो गया, तो डिफरेंस करने पर ये इसका मैग्नीट्यूड आएगा और ये मान रखा है क्यू, तो डिफरेंस का कितना होता है वो तो आपका A square plus B square minus का two A B cos theta होता है। अब इनको दोनों को आपने कहा है ऐड कर दो, तो P square plus Q square, P square plus Q square equal to, जोड़ने पर ये कैंसिल हो गए, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर को जोड़ दो इससे, तो two A square plus two B square, two पर कॉमन ले लें तो हो गया A square plus B square. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट। ओनली सम डिफरेंस की बात की गई है। नेक्स्ट देखो, दो हमारे पास वेक्टर ए और बी हैं, तो क्या पूछा आपसे, A B are two vectors, the value of Two B cross A minus two B cross A. ये क्वेश्चन तो थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, गड़बड़ हो गया साहब। ए और B are two vectors, the value of, तो ए और बी हमारे पास है तो इसमें शायद कोई हमारे पास ए प्लस बी है, उसका क्रॉस मल्टीप्लाई होगा ये ए माइनस का बी, तो ए को ए से मल्टीप्लाई किया जीरो हो जाएगा, बी को बी से कितना ये हो गया बी क्रॉस ए, ये हमारे को मिला एक बी क्रॉस ए, और फिर इसको हमने गुणा करना, तो पहले इसको इससे गुणा किया, इसको इससे गुणा किया तो ए क्रॉस ए जीरो हो गया, इसको इससे गुणा किया तो माइनस का आया ए क्रॉस बी, फिर इसको इससे गुणा किया तो आ गया बी क्रॉस ए, और इसको इससे गुणा किया तो आ गया जीरो। तो हमको तो ये आंसर निकालना है। अब माइनस का ए क्रॉस बी प्लस कितना बी क्रॉस ए है। अब देखो हम ये जानते हैं कि ए क्रॉस बी जो होता है वो है माइनस का बी क्रॉस ए, इसी प्रकार से बी क्रॉस ए होता है वो होता है माइनस का ए क्रॉस बी होता है, इसलिए माइनस ए क्रॉस बी के स्थान पे अपन बी क्रॉस ए पुट कर सकते हैं। तो इसके स्थान पे बी क्रॉस ए लिख दूं, बी क्रॉस ए, और ये भी कितना बी क्रॉस ए, दोनों सेम हो गया ना, तो ये हो गया आपका two into B cross A, right answer हो जाएगा two into B cross A कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, इसमें हमको डिस्प्लेसमेंट में कार्य पूछा है, कोई इश्यू नहीं, आप खुद ही कर देंगे, एफ डॉट डी करना है तो इसका कोई बड़ा इश्यू नहीं है। नेक्स्ट इक्कीस दिस हमारे पास है, तो पूछा है कि ए और बी के बीच कोण कितना होगा, कोण थीटा, तो ए माइनस बी केप कितना है। देखो क्वेश्चन क्या है, if unit vector A and B are inclined at an angle theta, आपको थीटा एंगल पे ये दे रखे हैं, तो A minus B cap, A minus B cap ये हमसे पूछा है, तो A cap minus B cap का मोड डिफरेंस का ये होता है आपका two A sine theta by two, और ए कितना हो गया वन, तो two sine theta by two, ये डिफरेंस है ओनली, दो सेम मैग्नीट्यूड के वेक्टर हैं उनका आपको डिफरेंस पूछा है, तो ये आप कर लेंगे। तो अगला क्वेश्चन आपका है कि ई वी और टी अगर इनको अपन मान ले फंडामेंटल यूनिट, तो सरफेस टेंशन का डायमेंशन क्या होगा। तो आपको इसमें क्या करना है, सरफेस टेंशन को मान लेता हूं मैं एस, तो एस जो है वो प्रोपोर्शनल टू हो गया ई की पावर ए, वी की पावर बी और टी की पावर सी। अब सरफेस टेंशन होता क्या है? ये होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ, इसलिए इसकी डायमेंशन कितनी होगी? फोर्स अपॉन लेंथ। तो एम वन एल की पावर होगी जीरो और टी की पावर माइनस का टू। तो इससे इसको अपन कंपेयर करेंगे तो एम की पावर जीरो हो जाएगा, एल एम की पावर सॉरी एम की पावर तो हो गई आपकी एम की पावर हो गई वन, एल की पावर हुई जीरो और टी की पावर है माइनस का टू। अब एनर्जी है M one L two T power minus का टू और इसकी पावर कितना ए कर दीजिएगा। उसके बाद वी हमारे पास है L one T minus one, इसकी पावर बी कर दो, टी की पावर है वन टाइम है, इसकी पावर सी कर दो। उसके बाद इनको आपस में कंपेयर करो, कंपेयर करने से हमारे पास इनकी वैल्यू आ जाएंगी और वैल्यू आ जाएंगे तो क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। कर लेंगे भाई। एल एम की पावर वन है तो एम देखो एम वहां यहाँ पर है और कहीं है नहीं, तो इसमें तो ओनली ए की पावर ए इंटू वन, तो ए इक्वल टू तो आ गया हमारे पास वन, ए तो वन आ गया, इसका मतलब पहला आंसर हो गया, पहला ही आंसर हो गया, क्योंकि हमने ए का मान निकाल लिया, जरूरत ही नहीं आगे पढ़ने की। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट में भी ऐसा ही है, यहां हमको पूछा है टाइम पीरियड, तो जानते हैं टाइम पीरियड तो यार ऐसे क्वेश्चन को तो तुरंत ही कर लेते हैं अपन। टी इक्वल होता है ना two pi root M by K, इसका मतलब समानुपाती कितना हुआ एम की पावर वन बाई टू और के को ले जाएंगे ऊपर तो के की पावर माइनस का वन बाई टू, तो ये हमारे पास वन बाई टू प्लस का और माइनस का हो जाएगा, थर्ड इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, तो नेक्स्ट में हमसे बोला है कि एक हमारे पास समांतर चतुर्भुज है यानी पैरेललोग्राम है, उसकी दो साइड दे रखी हैं और हमें पूछा है कि इसके एरिया की वैल्यू कितनी होती है। तो जब हम, जब हमें किसी पैरेललोग्राम की साइड दे रखी हो उस समय उसका जो एरिया होता है वो होता है उनकी साइड है उसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का प्रोडक्ट, और उसकी डायरेक्शन आती है उस सरफेस के आउटवर्ड या इनवर्ड। अब ओनली क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व करना है, तो ये आप कर देंगे। कैसे करोगे? इसके लिए आप आई जे के के रूप में पहले ए की वैल्यू बी की वैल्यू और इसका आप निकाल लो, सारणिक वैल्यू मैट्रिक्स वैल्यू निकाल लो और वो ये आंसर उसका मैग्नीट्यूड निकाल दो, ये आप कर लेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, इसमें हमसे बोला है कि ए हमारे पास दो है, बी कितना चार है, और ये दे रखा है रिलेशन, उससे एंगल आपको पता करना है। तो ए डॉट बी जीरो, इसका मतलब theta 90 degree. A dot B आठ, four into two eight maximum, maximum का होता है जीरो डिग्री पर, जीरो हो गया। फिर दे रखा है ए इंटू बी कितना फोर, यानी मैक्सिमम का हाफ होता है कोस सिक्सटी पर, कोस सिक्सटी पर। और ए डॉट बी माइनस का एट, नेगेटिव का मैक्सिमम वन एट्टी डिग्री पे, वन एट्टी डिग्री पे, इसका आंसर आ गया। मैच करना, सब मैच कर दिए, हो जाएंगे। नेक्स्ट देखो यहां पर, यहां देखो इसका एक्सेलरेशन पहले कांस्टेंट है, फिर जीरो है, फिर कांस्टेंट है। तो पहले इसकी स्पीड बढ़ेगी, फिर कांस्टेंट रहेगी, फिर बढ़ेगी। तो पहले बढ़ेगी, कांस्टेंट की, फिर बढ़ेगी, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो देखो इसमें वापिस वही क्वेश्चन आ गया, घड़ी का आपने को दे रखा है लिस्ट काउंट, और ट्वेंटी टोटल इसके हैं ऑसिलेशन, ट्वेंटी फाइव इसके दे रखा टोटल टाइम। आपसे पूछा कि टाइम के मेजरमेंट में कितना परसेंटेज एरर है, तो यहां पर भी वही है, आपको निकालना है डेल्टा टी अपॉन टी का मैक्सिमम परसेंटेज एरर। आपको टाइम पीरियड दे रखा नहीं है, ऐसे में डेल्टा टी हमारे पास बना delta T upon small T into hundred. तो डेल्टा टी तो इसकी लिस्ट काउंट है कितना, वन बाई फाइव यानी पॉइंट टू। टी है टोटल ऑसिलेशन का समय कितना, ट्वेंटी फाइव इंटू हंड्रेड। इसको अपन फोर से मल्टीप्लाई करें, फोर से डिवाइड, ये हो गया हंड्रेड, ये से cancel, point two into eight कितना हुआ, पॉइंट एट परसेंट। तो पॉइंट एट परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हाँ जी। अगला क्वेश्चन देखो, इसमें है तार की लंबाई हमारे पास इतनी है, रेडियस दर की हमारे पास इतनी, मास इसका इतना है। तो डेंसिटी के मेजरमेंट में percentage error, rho equal to होता है mass upon volume, mass upon, और ये है कैसा वायर जिसकी लेंथ भी है, उसकी रेडियस भी है, सब कुछ दे रखा हमको। तो बेलनाकार यानी सिलेंड्रिकल मान ले तो हो गया pi R square into L. अब ये हो गया एम, यानी प्रपोर्शनल के रूप में अपन देखें तो रो प्रपोर्शनल हो गया एम की पावर वन, आर की पावर माइनस का टू और एल की पावर माइनस का वन। अब इसको अपन परसेंटेज एरर में कन्वर्ट कर देंगे, वैल्यू अपन पुट कर देंगे, ये आपका delta L upon L, delta M upon M, ये आपका हो गया डेल्टा आर अपॉन आर। तो इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर अब वो बिल्कुल आ जाएगा। देखो है ना, delta rho upon rho into सौ करोगे और ये मैक्सिमम निकालना है, तो मैक्सिमम निकालने के लिए ये आपका हो गया delta M by M plus कितना two into delta R by R और प्लस कितना डेल्टा एल बटा एल इंटू हंड्रेड। अब डेल्टा एम अपॉन एम क्या पुट करोगे, दिस बाई दिस, और डेल्टा आर अपॉन आर में this by this, delta L में दिस बाई दिस, उसको सौ से कर दो मल्टीप्लाई, आपका आंसर है वो भागते भागते आ जाएगा। देखो नेक्स्ट है F equal to A B plus B T equal to A. तो यहाँ जब भी क्वेश्चन आया तो जहाँ प्लस आता है उसको बराबर कर दो, ये लो ये बराबर कर दो। आपको पूछा है कि सी की डायमेंशन कितनी है, सी तो यहाँ छुपी बैठी है ना, तो देखो D equal to A T हो गया, डी इक्वल टू कितना हमारे पास है ए टी, क्लियर। और उसके बाद F is equal to, F is equal to हमारे पास है सी एक्स अपॉन, अच्छा ए टी है तो यहां से ए निकाल लेते हैं अपन, तो F equal to A B हो गया ना, F equal to A B, तो ए हमारे पास आ गया एफ अपॉन we. तो देखो हमें इसमें निकालना था डी, तो डी हमारे पास कितना आया, डी हमारे पास ए इंटू टी, ए हमारे पास एफ अपॉन we, तो F upon V into T, बस। अब हो जाएगा फोर्स अपन जानते हैं, टाइम है वी, यहाँ पे है वेलोसिटी, तो फोर्स हो गया M one L one T minus का टू, और टी आपका टी वन है ही, ये आपका L one T minus one, और इसको सोल्व करो तो एम तो वन हो गया, ये एल आपका कैंसिल हो गया, एम तो हो गया वन, एल हो गया जीरो, तो एल तो एम तो यहाँ ही वन दिख रहा है, एल जीरो भाई क्या है ही नहीं, तो टी की पावर माइनस का दो, बिल्कुल बिल्कुल देखो एक second, L one T minus one, T minus one, एक बार फिर देखो आपको पूछा है सी, ओ हो हो हो, डी बराबर ए टी नहीं है, गलत गलत गलत, इसको पुनः देखो बेटा, इसको पुनः देखो, इसमें है D equal to A T, D equal to A T, और डी बराबर हमारे पास ए टी कितना था, F upon V, F upon V into T. अब हमको सी निकालना है, तो एफ अगेन देखो, अगेन हमारे पास देखो एफ बराबर है कितना, C into X upon C upon X upon, तो इसमें हम इसको कर लेते हैं ए टी, सही है। अच्छा अब देखो C X upon A T, A हमारे पास कितना है, ए हमारे पास है F upon V, F upon V into T. अब यहां से अपन सी निकालेंगे तो इसको आप कर दो इसे मल्टीप्लाई, और एक्स अपन जानते हैं डिस्टेंस है, इससे सी आपका आ जाएगा, ये आप कर लेंगे, बिल्कुल आंसर आपका मिल जाएगा। देखो नेक्स्ट देखो यहाँ पूछा है सिग्निफिकेंट फिगर्स, तो टेन की पावर काउंट होती नहीं है, तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ फाइव, यहाँ भी कितना एक दो तीन चार पाँच छः और सात, तो फाइव और सेवन इसके हो जाएंगे सिग्निफिकेंट। डेसिमल नंबर है, सब नंबर काउंट हो जाएंगे। यहाँ आपकी पावर से पावर काउंट होती नहीं है, बाकी सब काउंट हो जाएंगे, डेसिमल नंबर आ गया इसलिए, तो इसका भी क्वेश्चन देखो हो जाएगा आपका। नेक्स्ट देखो इसमें है किसी गोले की त्रिज्या के मापन में परसेंटेज एरर कितना पॉइंट वन है, तो इसके वॉल्यूम के मापन में परसेंटेज एरर कितना होगा। तो हमको दे रखा है कि इसमें रेडियस में, तो रेडियस का कितना देखो रेडियस के मापन में कितना एरर है? पॉइंट वन। कि तो किसी स्फीयर का वॉल्यूम कितना वी इक्वल था four by three pi r cube, तो v proportional to r की पावर थ्री, तो delta v upon v into hundred is equal to कितना हुआ? Three into delta r by r into hundred. Radius कितना रखा कितना है? पॉइंट एक, उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, पॉइंट थ्री परसेंटेज, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो, यहां बोला है कि ए बी सी अपने पास यूनिट वेक्टर है, A plus B equal to C है, A plus B equal to C है, इसका मतलब क्या है? अगर यूनिट वेक्टर है तो डेफिनेट है कि ए के और बी के और सी के सब इक्वल मैग्नीट्यूड के वन के हैं। वन है तो ये बनाएंगे इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसमें इसको अपन यूं कर दें, ये मान लो ए है ये बी है, तो सी इसका उल्टा हो गया, ए बी और ये सी सब इक्वल है वन वन और वन, तो ये एंगल सिक्सटी सिक्सटी और सिक्सटी है। तो हमको पहले ये पता करना पड़ेगा कि ए और बी में एंगल कितना है। तो ए और बी में, ए और बी में ए इस तरफ है बी इस तरफ है, तो एंगल हुआ ये, तो क्या 120 डिग्री। अब हमको ए माइनस बी पूछा है, तो ए माइनस बी का मतलब हो गया टू साइन थीटा बटा दो, और थीटा यहाँ पे ए और बी में कितना 120 है, तो 120 बटा दो साइन साठ, तो टू इंटू कितना साइन साठ होता है रूट थ्री बाई टू, ये इसे कैंसिल, तो आपका आंसर है रूट थ्री, तो इसका फोर्थ आंसर है वो हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, एक्स एक्स के एंगल बना रखा है, एक्स पूछा है तो ओनली कोस अल्फा निकालना। कोस अल्फा होता क्या है? ए एक्स अपॉन इसका मैग्नीट्यूड, यानी फोर अपॉन फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस बारह का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, इसका रूट कर दो, ये आपका आंसर वन नाइन्टी सिक्स आएगा। और वो होता है थर्ट फोर्टीन, तो four upon fourteen, one sixty nine आएगा, one sixty nine, one sixty nine का रूट होता है थर्टीन, तो four upon thirteen, cos four upon thirteen भी इसमें हमारे पास ये कोस थीटा है ना, तो कोस थीटा हमारे पास है four upon root one six nine, तो फोर अपॉन थर्टीन आ जाएगा, जिसका आपका आंसर है वो हो गया। अब कह रहा है कि मान लीजिए हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है ये, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है डायमेंशन लेस, तो म्यू इक्वल टू ए बराबर कौन सा बी अपॉन लेमडा स्क्वायर। तो ये पूछा कि ए और बी कांस्टेंट है, लेमडा यहाँ वेवलेंथ है, तो बी की डायमेंशन किसके समान होगी, तो ए इज इक्वल टू हो गया बी अपॉन लेमडा का स्क्वायर। हमको पूछा है बी, तो बी हमारे पास कितना A into lambda square, A तो डायमेंशन लेस, बी ए तो है ना mu equal to A equal to B upon lambda square है, इसलिए हम इसको कैसे सॉल्व कर पाएंगे, तो ए तो डायमेंशनलेस हो गया, तो बी तो लैम्डा स्क्वायर यानी लेंथ की पावर दो हो जाएगी, लैम्डा तो लेंथ होता है, तो लेंथ का स्क्वायर का मतलब हो गया एरिया, लेंथ का स्क्वायर बोले तो एरिया। नेक्स्ट देखो, P और Q का रिजल्टेंट R है, यदि Q को अपन डबल कर दें तो नया परिणामी R के लंबवत हो जाता है, तो R का परिमाण क्या होगा। ये बोला है कि P और इतना है, Q के परिमाण को डबल कर दें, मान लो ये P है, दो सदिश P और Q का परिणाम कितना R है, Q का परिणाम है दो गुना कर दें तब नया परिणामी सदिश P के लंबवत हो जाता है। तो ये मान लो फर्स्ट है और दूसरा वेक्टर हमारे पास है, फर्स्ट को मान लेते हैं अपन P, सेकंड मान लो ये Q। तो क्या बोला है, P और Q का परिणामी ये R है, Q का परिमाण डबल कर दें, Q को डबल कर दिया, तब नया परिणामी P के लंबवत हो गया, नया परिणामी P के लंबवत हो गया, तो R का परिमाण क्या होगा, तब R का तो शुरू वाले का परिणाम क्या होगा, तो R का परिमाण क्या है, R का R कितना है, तो ये तो तभी पॉसिबल है ना। देखो बहुत जोरदार प्रश्न, इसको डबल करने पर 90 पर, इसका मतलब Q और R बराबर है, तो R बराबर Q है, R बराबर Q। Next, एक समान गति है, पिंड का दे रखा है अपने को, दूरी और टाइम दे रखा है, त्रुटि की समय पिंड का वेग निकालना, v बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो पहले तो d upon T thirteen point eight upon इससे निकाल लो, इसकी वेलोसिटी निकाल लो, फिर ये डिवाइड के रूप में है तो delta v upon v, v से निकालोगे बराबर कितना, delta d upon d plus कौन सा, डेल्टा टी अपॉन टी। तो delta d upon d, this by this, this by this करके इसको सॉल्व कर दो, फिर जो v हमारे पास यहाँ आता उसको मल्टीप्लाई कर दो, वो आपके पास dv आ गया। dv क्या है, ये इनटू हमको v से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, v कौन सा, ये वाला। उसके बाद ये फर्स्ट टर्म्स आपकी जो पहला स्टेप है वो तो कौन सा, d upon T के रूप में लिखा हुआ है, ये जो साथ में लिखा है ना वो इस पूरे को फिर v से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा, और ये कैलकुलेशन आप आराम से कर सकते हो। देखो नेक्स्ट देखो, यहाँ O A B O, O A B O, तो ये आर, ये भी आर, आर और आर हो गया रूट टू आर, पर ये इसके अपोजिट में है आर, तो root two R minus R कितना, root two minus one into R. देखो आर और आर ये 90 पे हो गया ना, तो 90 पे होने पे रूट टू आर, फिर बी ओ दे रखा है, ये ध्यान रखना इसमें यहाँ ये ओ ए प्लस ओ बी होता ना प्लस ओ सी होता तब तो रूट टू प्लस वन आता, पर यहाँ दे रखा है अपोजिट, इसलिए इसका आंसर आपका बिल्कुल बदल गया। तो ये थोड़ा सा एक अच्छा क्वेश्चन बना दिया गया चेंज करने के बाद में। नेक्स्ट देखो, यहां हमसे पूछा है वापस वही प्रोपोर्शनल रिलेशन है, तो प्रोपोर्शनल से करना है, कोई दिक्कत नहीं, आप कर लेंगे इसको। तो देखिए लास्ट क्वेश्चन इसका, इसकी मैंने पूरी कैलकुलेशन है वो कर दी है। पूछा है कि फोर्स है वो डेंसिटी पे, वेलोसिटी पे और एरिया पे डिपेंड कर रहा है, तो क्या इसका रिलेशन रहेगा। तो हम जानते हैं फोर्स प्रोपोर्शनल मैंने डी की पावर ए ले लिया, वी का पावर बी और ए का पावर अपन ने सी लिखा, एफ की डायमेंशन लिख दिया हमने, डेंसिटी का लिखा, स्पीड का लिखा और लिखा एरिया का, एल स्क्वायर होता है, उसे अपन कंपेयर करेंगे तो ए हमारे पास देखो ए वन इंटू ए, ए इसे कंपेयर किया वन आ गया, कोई इश्यू नहीं है। एल की पावर माइनस का थ्री ए, वन बी और टू सी, उनको ऐड किया तो इससे एल से कंपेयर किया वन आ गया। उसके बाद टी की पावर माइनस का टू है, टी यहाँ है नहीं, ये माइनस का बी, माइनस का बी इक्वल टू टू हो गया, minus B equal to two, minus से माइनस कैंसिल, बी हमारे पास टू आ गया। वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास इसे सी का मान वन आ जाएगा। इसको फिर पुट करेंगे तो ए का पावर कितना, सी वन है, बी की पावर बी टू है, डी की पावर है वन, और ये सारी आपकी फर्स्ट में आ जाएगी, ठीक है। और इसी के साथ इस सॉल्यूशन को अपन समाप्त करते हैं। ओके, थैंक यू, जय CLC.